आज मैं आपको हिंदी में पाठ एक, Mera Desh नामक कविता पढ़ाऊँगी। इस कविता को सोहनलाल द्विवेदी जी ने लिखा है। सोहनलाल द्विवेदी जी ने इस कविता में भारत की जो भौगोलिक बनावट है और सांस्कृतिक महिमा, इन दोनों का बहुत ही अच्छे से वर्णन किया है। उन्होंने इसमें जो भारतीय संस्कृति है, उस भारतीय संस्कृति और भारतीय संस्कृति का गौरवगान और यहाँ की शांति को बहुत ही अच्छे से बताया है। इस कविता में कवि ने जो भारत की कर्म भूमि है और धर्म भूमि है, वो हमें कैसे प्रेरणा दे रही है उसके बारे में बताया गया है। अब मैं कविता पढ़ती हूँ। ऊँचा खड़ा हिमालय आकाश चूमता है, नीचे पखार पगतल नित सिंधु झूमता है। गंगा पवित्र यमुना नदियाँ लहर रही हैं, पल पल नई छटाएँ पग पग छहर रही हैं। वह पुण्य भूमि मेरी, वह जन्म भूमि मेरी, वह स्वर्ण भूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। इन पंक्तियों में कवि ये बता रहे हैं कि ऊँचा खड़ा हिमालय, जो हिमालय पर्वत है, वो जो है विशाल पर्वत है, ऊँचा खड़ा हुआ हिमालय जो पर्वत है, उस पर्वत के शिखर की जो चोटियाँ हैं आकाश को चूम रही हैं। नीचे पखार पगतल नित सिंधु झूमता है। नीचे पखार मतलब स्पर्श करना, धोना, पग मतलब पैर, तल मतलब जमीन, नित मतलब हमेशा, सिंधु मतलब समुद्र। नीचे जो है समुद्र जो है हिमालय पर्वत के तल को, पैरों को छूता हुआ, स्पर्श करता हुआ झूम रहा है। गंगा पवित्र यमुना नदियाँ लहर रही हैं और भारत देश में गंगा और यमुना जैसी पवित्र नदियाँ जो हैं वो नदियाँ लहरा रही हैं। पल पल नई छटाएँ पग पग छहर रही हैं। और पल पल मतलब क्षण क्षण जो है उनकी नई छटाएँ यानी कि नया उतार चढ़ाव हर पग पग में वो छहराती हुई, उमड़ाती हुई दिख रही हैं। ऐसी पुण्य भूमि मेरी है जिसमें मेरा जन्म हुआ, ऐसी जन्मभूमि मेरी है, ऐसी भारत भूमि मेरी स्वर्ण भूमि है, ऐसी मातृभूमि मेरी है जिसमें मैंने जन्म लिया है। इतना तो समझ में आ गया होगा बच्चों। अब मैं आगे बढ़ती हूँ। झरने अनेक झरते जिसकी पहाड़ियों में, चिड़िया चहक रही हैं हो मस्त झाड़ियों में। अमराइयाँ घनी हैं, कोयल पुकारती है, बहती मलय पवन है, तन तन संवारती हैं। वह धर्म भूमि मेरी, वह कर्म भूमि मेरी, वह जन्म भूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। भारत देश में ऐसी अनेक पहाड़ियाँ हैं, उन पहाड़ियों के बीच में अनेक झरने लहराते हुए दिख रहे हैं, झरते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इसके साथ साथ जो है, जो हमारे भारत देश के जो वन्य प्रदेश हैं, उन प्रदेश की जो झाड़ियाँ हैं, उन झाड़ियों में क्या है, चिड़िया चहक रही हैं, चिड़िया की चहचहाट चारों ओर सुनाई दे रही है। अमराइयाँ घनी हैं, अमराइयाँ मतलब यहाँ पर आमों के वन से है, आमों के बाग से है, आम के जो बाग हैं उनको कहा गया है अमराइयाँ घनी हैं। और बसंत ऋतु आते ही उन अमराइयों पर, उन आम के वृक्षों पर कोयल पुकारती हुई दिखाई दे रही है। बहती मलय पवन है, तन तन संवारती है। और इसी बीच में इन्हीं घने बागों में हवा जो है, मलय मलय मतलब यहाँ पर आपका एक एक ऐसा पर्वत है जहाँ पर चंदन के वृक्ष की सुगंध जो है हवा बहती रहती है। मतलब मलय पवन है, यानी कि उस पर्वत से चंदन के वृक्षों से छूती हुई जो हवा है वो बह रही है, जिससे हमारा तन मन संवारती है। तन मन संवारती का मतलब है वो जो है स्वास्थ्यवर्धक जो हवा जो है लहराती हुई चलती है, जिससे हमारा स्वास्थ्य जो है तन मन जो है क्या है प्रफुल्लित रहता है। वह धर्म भूमि मेरी, ऐसी भारत की धर्म भूमि मेरी है। वह कर्म भूमि मेरी, ऐसी कर्म भूमि मेरी है जहाँ मैं कर्म करता रहता हूँ। वह जन्मभूमि मेरी मतलब जिसमें मैंने जन्मभूमि में जन्म लिया है। वह मातृभूमि मेरी जिसमें वो मेरी भारत माँ है, वह मातृभूमि मेरी है। आगे कवि कह रहे हैं, जन्मे जहाँ ते रघुपति जन्मी जहाँ थी सीता। जहाँ पर राजा रामचंद्र जी का जन्म हुआ था, जो कि हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम रामचंद्र जी के नाम से जाने जाते हैं, और जन्मी जहाँ थी सीता, जहाँ पर सीता माता का जन्म हुआ था। श्री कृष्ण ने सुनाई वंशी पुनीत गीता। और श्री कृष्ण भगवान ने जहाँ पर अपनी मधुर वंशी के द्वारा, अपनी मधुर बांसुरी के द्वारा, पुनीत मतलब पुण्य, पुण्य गीता का जो है क्या किया, हमें संदेश दिया। गीता के संदेश के द्वारा हम लोगों को ये बताया कि कैसे व्यक्ति को कर्म करने चाहिए, गौतम ने जन्म लेकर जिसका सुयश बढ़ाया, और जहाँ पर जो गौतम बुद्ध हैं, उनने इस पवित्र धरती पर जन्म लेकर उन्होंने कैसे जीवन को जीना है, उस जीवन के जीने के उद्देश्य को आगे बढ़ाया है। जग को दया दिखाई, जग को दिया दिखाया। जग को दया दिखाई का मतलब यहाँ पर है कि किस प्रकार हमें दया की भावना को रखते हुए कैसे हमें संसार के नियमों का और कानूनों का पालन करते हुए व्यक्ति को कैसे रहना है और जग को दिया दिखाया मतलब जग का नाम ऊँचा किया, नाम रोशन कर दिया गौतम बुद्ध ने अपने उपदेशों के द्वारा, अपने सुयश के द्वारा, अपने अच्छे संदेशों के माध्यम से इस भारत देश को और आगे गौरवान्वित किया। वह युद्ध भूमि मेरी, वह बुद्ध भूमि मेरी। वह युद्ध भूमि मेरी से मतलब है कि जहाँ पर श्री कृष्ण भगवान ने गीता का उपदेश देकर एक न्याय और अधर्म न्याय और धर्म के लिए कैसे कैसे रहा जाता है, किन नियमों का पालन किया जाता है, वो हमें सिखाया। वह बुद्ध बुद्ध मेरी, वह बुद्ध भूमि मेरी से मतलब है कि कि आपके गौतम बुद्ध ने कैसे जो है बुद्ध के अहिंसा के मार्गों पर चलकर हमें जीना सिखाया। वह जन्मभूमि मेरी, यानी कि वह ऐसी जन्मभूमि मेरी है, ऐसी मातृभूमि मेरी है जिसमें हमने जन्म लिया है। कहने का तात्पर्य है कि कवि यहाँ पर भारत की भौगोलिक जो स्थिति है उसका गुणगान करते हुए, भारत के वन्य प्रदेशों का गुणगान करते हुए और भारत के जहाँ पर महान पुरुषों ने जन्म लिया है उनकी गौरव गाथा का बहुत अच्छी तरह से गुणगान किया है।